Hello everyone, welcome back to your own channel Scientia. जैसे कि आप लोग जानते हैं, हम हमारे चैनल पे साइंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए, वो पी टेट हो, सी टेट हो, एन टी टी का एग्ज़ाम हो, इवन मास्टर cadre की हमने सीरीज़ स्टार्ट की हुई हैं। हमने फिज़िकल केमिस्ट्री एंड इनऑर्गेनिक की सीरीज़ स्टार्ट की हुई हैं। हमने अभी लास्ट एक लेक्चर लग चुका है, हमने एम सी क्यूज़ की सीरीज़ स्टार्ट की है। आज हमारा सेकंड वीडियो है एमसीक्यू पे, फिज़िकल केमिस्ट्री पे। अगर आपने पहले लेक्चर्स नहीं देखे तो पहले लेक्चर्स को देख लीजिए, सो that आप ईज़िली एमसीक्यू को सॉल्व कर पाएँ। और आपका क्या है, अगर जितने भी मार्क्स के आपके बनते हैं एमसीक्यूज़ में, आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। क्लियर? Let us start. आज की जो वीडियो होगी वो होगी structure of atom, physical chemistry का चैप्टर सेकंड के हम क्या करेंगे एमसीक्यू। ये चैप्टर हम डिटेल में कर चुके हैं, आज इनके क्या करेंगे हम एमसीक्यूज सॉल्व करेंगे। Let us start. First MCQ की बात करते हैं। Which of the following is responsible for the mass of an atom? Atom के मास के लिए कौन सी चीज़ क्या है रिस्पॉन्सिबल है? ऑप्शन ए की बात करूं, only proton, option B only neutron, option C है neutron and proton, option D है प्रोटॉन एंड इलेक्ट्रॉन। पहले आपने वीडियो को पॉज करना है, उसके बाद क्या है राइट आंसर को नोट करना है, फिर चेक करना है कि राइट आंसर क्या है। अगर आपका आंसर राइट होता है तो प्लस वन मार्क आप कर सकते हो। क्लियर? अभी आपने बताना है कि एटम का मास क्या है, हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन सा एटम का पार्ट होता है। ठीक है जी। हाँ जी, अगर बात करें हम एटम की, एटम किससे बनता है? देखिए सेंटर में क्या होता है न्यूक्लियस, और बाहर क्या होते हैं इलेक्ट्रॉन्स जो शेल में रिवॉल्व करते हैं इस वे में। न्यूक्लियस में क्या प्रेजेंट होता है प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। अगर हम बात करें मास की तो देखिए अभी पार्टिकल्स कितने हो गए मास एटम के थ्री फंडामेंटल पार्टिकल्स हो गए, कौन कौन से? Electron, proton and neutron. But mass के लिए दो ही फंडामेंटल पार्टिकल्स रिस्पॉन्सिबल हैं, वो हैं प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड एमसीक्यू के बारे में। The orientation of atomic orbitals depend on their. देखिए अभी क्या बात हुई है ओरिएंटेशन के बारे में। अगर मैं बात करूं, हमने क्या की थी ए के क्या है क्वांटम नंबर को डिटेल में बात की थी। यहाँ पे कौन सा एटॉमिक ऑर्बिटल है जो डिपेंड करता है ओरिएंटेशन पे, वो किस चीज़ पे डिपेंड करेगा? मींस एटॉमिक ऑर्बिटल की ओरिएंटेशन बताने के लिए किस चीज़ पे डिपेंड करते हैं? ऑप्शन ए है spin quantum number, option B magnetic quantum number, option C azimuthal quantum number, option D principal quantum number. आपने बताना है कौन सा क्वांटम नंबर है जो ओरिएंटेशन शो करता है किसकी, एटॉमिक ऑर्बिटल की। क्लियर? तो पहले आप नोट कर लीजिए राइट आंसर अपनी नोटबुक पे। हाँ जी, हम क्या करेंगे, सभी को डिस्कस करेंगे तो राइट आंसर अपने आप पता चल जाएगा। सबसे पहले ऑप्शन है हमारी spin quantum number. Spin quantum number तो इसको डिनोट किससे करते हैं, एस से या एम एस भी लिख सकते हैं, स्मॉल थे, स्मॉल से। कि दो वेरिएशंस होती हैं स्पिन की, प्लस माइनस हाफ या प्लस हाफ होती है या माइनस हाफ। ये क्या बताते हैं, इलेक्ट्रॉन की स्पिन वो क्लॉकवाइज मूव कर रहा है या एंटी क्लॉकवाइज। तो यहाँ पे तो ओरिएंटेशन की बात ही नहीं है एटॉमिक ऑर्बिटल की। क्लियर? यहाँ पे किसकी स्पिन की बात हो रही है, इलेक्ट्रॉन के स्पिन की, कि वो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहे हैं या क्लॉकवाइज। नेक्स्ट जो ऑप्शन है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, इसको डिनोट किया जाता है स्मॉल एम से। क्लियर? जो अगर मैं बात करूं ये क्या शो करते हैं हमारे ऑर्बिटल की ओरिएंटेशन। वैसे यही पूछा है कि ऑर्बिटल की ओरिएंटेशन किस पे डिपेंड करती है, तो ऑर्बिटल की ओरिएंटेशन डिपेंड किस पे कर रही है, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर पे। तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। बट हम आगे भी डिस्कस करेंगे सो that आप भूलिएगा नहीं। ऑप्शन सी देखिए एजीम्यूथल क्वांटम नंबर। अगर मैं बात करूं एजीम्यूथल क्वांटम नंबर की, इनको डिनोट किया जाता है एल से, स्मॉल एल से। ये बताते हैं आपको ऑर्बिटल की शेप के बारे में, ऑर्बिटल की शेप के बारे में ये आपको सारे पता होना चाहिए। कोई भी पूछ सकते हैं, यहाँ पे ओरिएंटेशन पूछा है तो आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन में कुछ भी पूछ सकते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं लास्ट ऑप्शन के प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, जिसको स्मॉल एन से डिनोट किया जाता है। ये आपको क्या शो करते हैं, ऑर्बिटल का साइज, साइज शो करते हैं ऑर्बिटल का, and energy level, and energy level. ये दो चीज़ें क्या है, शो करते हैं। तो इस वे से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया आपका, ऑप्शन बी। आपने याद रखना है कि किस चीज़ के बारे में आपसे पूछा गया है। अभी यहाँ पे ऑर्बिटल्स की ओरिएंटेशन पूछी थी तो राइट आंसर बी आ गया, बट आपको एग्जाम में किसी के बारे में पूछ सकते हैं, कोई भी क्वांटम नंबर के बारे में पूछ सकते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। जिनका ये राइट था वो प्लस वन कर लीजिए मार्क अपना। नेक्स्ट की बात करते हैं थर्ड एमसीक्यू की।
Consider the ground state of chromium atom. देखिए एक क्रोमियम एटम है जिसकी ग्राउंड स्टेट अगर मैं बात करूं एटॉमिक नंबर कितना है, Z is equal to twenty four है। The numbers of electrons with the azimuthal quantum number का क्या है, L is equal to one and two. अगर पहले सबसे पहले आपने क्या बताना है कि कौन से नंबर क्या है एजीम्यूथल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सबसे पहले अगर मैं क्रोमियम की ट्वेंटी फोर की क्या लिखेंगे, electronic configuration one S two, two S two, two P six, three S two, next three P six, इसके बाद three D five, four S one, हो गया आपका ट्वेंटी फोर बन गए। इसके बाद अगर मैं बात करूं, अब देखिए हमें पता है अगर हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, यहाँ पे एल वन और एल टू के बारे में बात कर रहे हैं। एल वन का मतलब क्या है, आप पी शेल की बात कर रहे हो। एल टू का मतलब क्या है, आप डी के बारे में बात कर रहे हो। एल ज़ीरो का मतलब क्या होता है, आप एस के बारे में बात कर रहे हो। बट यहाँ पे बात किसके बारे में की गई है, पी और डी के बारे में, ठीक है जी। अगर एल आपका वन है, पी के बारे में बात हो रही है, तो टोटल आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं आपके पास, पी के वाले कित-, कौन कौन से है पी वाले, टू पी सिक्स है एक तो, एक आपके पास थ्री पी सिक्स है, तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए आपके, ट्वेल्व। इसी बेसिस पे पूछे थे ना आपके पास कितने नंबर ऑफ क्या बनेंगे, इलेक्ट्रॉन्स बनेंगे एजीम्यूथल क्वांटम नंबर लेकर। एल को लेके हमने क्या निकालने हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ही निकालने हैं। अगर डी की बात करूं तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में डी का कितना है, थ्री डी फाइव, इसमें मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, फाइव। तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अगर बात करें, एक तो ट्वेल्व है, एक क्या है, फाइव है, मीन वन के अकॉर्डिंग ट्वेल्व आया है और डी के अकॉर्डिंग मीन्स एल टू के अकॉर्डिंग कितना है, फाइव। तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग वो कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर बी। बी आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। क्लियर, I hope आपको समझ आ चुका है। अगर आपका कोई भी डाउट रहा ना तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। क्लियर है जी ये एमसीक्यू। नेक्स्ट फोर्थ एमसीक्यू की बात करते हैं। Nickel has atomic number twenty eight. Nickel का एटॉमिक नंबर कितना है, ट्वेंटी एट है।
आपने क्या है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बतानी है निकल की। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बतानी है आपने किसकी? निकल की। ये क्वेश्चन मैं आप पे छोड़ती हूँ, आपने बताना है ये ऑप्शन ए है, B option, C option and D option. इनमें से राइट ऑप्शन कौन सी है ये आपने कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि आपको कॉन्फ़िगरेशन तो आनी ही चाहिए। हम प्लस वन क्लास से करते आ रहे हैं कॉन्फ़िगरेशन, तो इसका राइट आंसर आप क्या है कमेंट बॉक्स में बताओगे कि निकल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कौन सी करेक्ट है। क्लियर? नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू के बारे में। नेक्स्ट आपका जो एमसीक्यू है वो है beryllium two positive is isoelectronic with which of the following ions. कौन सी आयन के साथ जो बेरिलियम टू पॉजिटिव है वो आइसो इलेक्ट्रॉनिक है? आइसो का मतलब क्या होता है? सेम। इलेक्ट्रॉनिक का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन्स, जिनमें सेम इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है वो कौन से आयंस हैं? क्लियर? हाँ जी, ये जो क्वेश्चन है आपको ये ऑप्शंस के अकॉर्डिंग करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसे तो आप निकाल नहीं पाओगे। एक एक को सोल्व करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं आपका क्या है एच पॉजिटिव, आपका क्या दिया हुआ है ऑप्शन एच पॉजिटिव। देखिए हाइड्रोजन में अगर मैं बात करूं कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? वन, वो भी वन क्या कर दिया रिलीज कर दिया, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अब कितने रह गए? जीरो। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है lithium positive, lithium positive, lithium के पास कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? थ्री। एक इलेक्ट्रॉन क्या कर दिया रिमूव कर दिया, कितने रह गए? टू। नेक्स्ट अगर बात करें थर्ड है sodium positive, N A positive. Sodium के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? इलेवन, वन क्या कर दिया रिलीज, कितना रह गया? टेन। नेक्स्ट है आपका मैग्नीशियम टू पॉजिटिव, कितने इलेक्ट्रॉन्स है? ट्वेल्व, दो रिलीज कर दिए, कितने रह गए? टेन। क्लियर? तो अगर मैं बात करूं बेरिलियम टू पॉजिटिव, क्वेश्चन में क्या है आपके पास बेरिलियम टू पॉजिटिव, तो इनके भी निकालने पड़ेंगे। बेरिलियम टू पॉजिटिव के अगर मैं निकालूं, बेरिलियम का जो, अ, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो फोर होते हैं टोटल, दो क्या कर दिए रिलीज, तो कितने रह गए? दो। तो देखिए टू इलेक्ट्रॉन्स किसके साथ मैच हो रहे हैं? लिथियम के साथ मैच हो रहे हैं। हाँ जी, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? Lithium positive. Clear? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, लिथियम पॉजिटिव और बेरिलियम टू पॉजिटिव के क्या है? सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं। क्लियर? I hope आपको समझ आ चुके हैं और कोई भी डाउट नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, सिक्स्थ क्वेश्चन पे।
हाँ जी, देखिए main axis of a diatomic molecule, diatomic molecule है जिसका जेड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। जेड क्या है? Molecular orbital, P X and P Y overlap कर रहे हैं to form which of the following orbitals, क्या बनाने के लिए? ऑप्शन ए है pi molecular orbital, option B है sigma molecular orbital, C option है rho molecular orbital and D है no bond will be formed, कोई बॉन्ड फॉर्म नहीं होगा। हाँ जी, तो अगर मैं बात करूं, देखिए अगर जेड एक्सिस मेन एक्सिस है, जेड एक्सिस क्या है? मेन एक्सिस है, और क्या है? सिग्मा बॉन्डिंग पार्ट ले रही है। मीन्स अगर मैं बात करूं इसमें अगर P X and P Y आपस में ओवरलैपिंग कर रहे हैं, ठीक है जी, जेड एक्सिस मेन एक्सिस है, तो ये क्या करेंगे, जो सिग्मा बॉन्डिंग होगी एंड ओवरलैप ऑर्बिटल्स होंगे वो एक दूसरे के क्या होंगे? परपेंडिकुलर होंगे। सिग्मा बॉन्डिंग, सिग्मा बॉन्डिंग होगी और जो ऑर्बिटल्स होंगे वो आपस में क्या होंगे? परपेंडिकुलर्स होंगे। क्या बनाएँगे फिर वो? पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बनाएँगे। क्या फॉर्म करेंगे? Pi molecular orbital. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। देखिए अगर मैं बात करूं, मान लीजिए ये कोई पी एक्स है, ऑर्बिटल्स बनाते हैं, ये पॉजिटिव चार्ज है और ये क्या है आपके पास नेगेटिव चार्ज है, आपस में ज्वाइन है, क्लियर। अगर मैं बात करूं इधर भी एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव, फर्क क्या है, ये पी एक्सिस पे है और ये पी वाई पे है, ठीक है जी। अभी ये दोनों क्या हो रहे हैं, ये दोनों लूप्स हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं, ये एक दूसरे के क्या होंगे, परपेंडिकुलर होंगे। किसके जो लाइन इनको क्या कर रही है, ज्वाइन कर रही है, ज्वाइनिंग क्या कर रही है, न्यूक्लियाई को। मीन्स जो ये लोब्स हैं एटॉमिक ऑर्बिटल्स के, ये परपेंडिकुलर होंगे लाइन के, जो न्यूक्लियाई को क्या कर रही है, ज्वाइन कर रही है। इस वे से ये पॉजिटिव वाला ऊपर और नेगेटिव वाला नीचे, और सेंटर में क्या होगी, एक क्या होगी, लाइन होगी जो क्या फॉर्म करेगी, पाई बॉन्ड क्या करेगी, फॉर्म करेगी, पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल फॉर्म करेगी। इसका मतलब क्या हो गया, ओनली साइड वाइज ओवरलैपिंग होएगी इसमें, क्या होएगी, साइड वाइज ओवरलैपिंग। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन ए। ऑप्शन क्या ए क्या हो गया इसका राइट आंसर, क्लियर। नेक्स्ट बात करते हैं सेवन की, the electronic configuration of copper. आपने क्या करना है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है किसकी, कॉपर की। अगर मैं बात करूं कॉपर के बारे में, कॉपर को डिनोट किया जाता है सी यू से और इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? Twenty nine. एक क्वेश्चन मैंने आपको दिया है कमेंट बॉक्स में बताने के लिए, उसके ऑप्शंस भी गिवन है, इसके तो ऑप्शंस भी नहीं गिवन। तो ट्वेंटी नाइन को हम क्या है, कैसे लिखेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखेंगे? One S two, two S two, two P six. I hope आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी आती होगी अच्छे से। नेक्स्ट थ्री एस टू, इसके बाद अगर मैं बात करूं कितने हो गए हमारे, सिक्स और टू, एट और टू, टेन और टू, ट्वेल्व। आगे देखिए ट्वेंटी नाइन बनाने हैं हमने, three P six, three P six के बाद अगर मैं बात करूं थ्री डी टेन, क्योंकि डी वाला ऑर्बिटल आ जाता है बीच में, और फिर क्या आ गया आपका फोर एस वन। इस वे से ये आपकी क्या हो गई, electronic configuration of copper. Count कर सकते हो आप लोग। अगर बात की जाए यहाँ पे कितने हो गए थे, सिक्स और टू, एट और टू, टेन और टू, ट्वेल्व, ट्वेल्व और सिक्स एटीन, एटीन और टेन ट्वेंटी एट, और वन कितने हो गए ट्वेंटी नाइन। ये आपकी क्या होगी, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी किसकी, कॉपर की। क्लियर है जी? I hope seventh MCQ आपको समझ आ चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं एट्थ एमसीक्यू के बारे में। What will be the longest wavelength line in Balmer series of spectrum. देखिए हमने क्या है सीरीज की थी, बाल्मर सीरीज की थी, और किन की कौन से रीजन में होती है ये भी हम क्या है डिस्कस कर चुके हैं। अभी आपने बताना है कि जो बाल्मर की जो सीरीज है उनकी क्या है लॉन्गेस्ट वेवलेंथ क्या होती है। अगर मैं फॉर्मूला की बात करूं किस वे से आप कर सकते हो, देखिए सबसे पहले बात करूं लॉन्गेस्ट वेवलेंथ निकालनी है, इसका मतलब क्या हुआ, आपने क्या निकालनी है, लोएस्ट एनर्जी, ऑपोजिट है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। लॉन्गेस्ट वेवलेंथ का मतलब लोएस्ट क्या होगी, एनर्जी। रिलेशन क्या था, one by lambda is equal to R, constant है ये हमारा, वन बाय एन वन का square minus one by N two का स्क्वायर, यही फॉर्मूला होता है हमारा। ठीक है जी। अगर हम क्या है बाल्मर सीरीज की बात कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, एन वन क्या है आपका टू और एन टू क्या है आपका थ्री। वैल्यूज को पुट कर सकते हो आप लोग। रिडबर्ग्स कांस्टेंट are है जो हमारा, इसकी वैल्यू कितनी होती है one zero nine six seven seven. Clear. ये क्या होती है, वैल्यू होती है किसकी, रिडबर्ग कांस्टेंट की।
सेंटीमीटर इनवर्स यूनिट भी डाल लो आप। इसके बाद अगर मैं बात करूँ, वैल्यूज पुट करो, one by lambda is equal to one zero nine six seven seven, one by two का square four minus one by three का स्क्वायर नाइन। क्लियर? अभी आप इसको क्या कर सकते हो, सोल्व कर सकते हो। किस वे से आप सोल्व करोगे, सेम लिख लो one zero nine six seven seven. अगर मैं इनकी बात करूं, इनका आप एलसीएम भी लेके कर सकते हो। नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो ऊपर क्या आ गया नाइन, इधर क्या आ जाएगा फोर। ठीक है जी, एलसीएम लेना तो सबको ही आता है। नेक्स्ट आ गया one zero nine six seven seven, नीचे क्या आ गया थर्टी सिक्स, नाइन से अगर मैं बात करूँ फोर माइनस तो कितना आ गया फाइव। इसके बाद क्या है, इनकी आप क्या कर सकते हो, कटिंग कर सकते हो। किस वे पे अगर आप कटिंग करना चाहो तो कैसे कटिंग होगी, अगर मैं बात करूँ आप सिंपल भी कर सकते हो, आप डायरेक्टली भी कर सकते हो, मतलब, अ, स्मॉल स्मॉल टेबल्स पे भी भेज सकते हो और डायरेक्ट भी आप क्या कर सकते हो, इसको डिवाइड कर सकते हो। जैसे अगर बात करें, पहले इनकी मल्टीप्लाई कर लो और फिर क्या है आप डिवाइड कर सकते हो किससे, थर्टी सिक्स से। इस वे से भी आप कर सकते हो। मींस आपका अगर मैं एस्टिमेट लगाऊं आंसर आपका आ जाएगा नियर अबाउट one five two three three, इतना आपका आंसर आ जाएगा। इसके बाद क्या करना है आपको, क्या है लैम्डा है तो ये इनवर्स, ये तो वन बाई लैम्डा है ना, आपने क्या फाइंड आउट किया लैम्डा करना है, तो इसको क्या कर दोगे आप one by lambda, one by one five two three three जो हमारी वैल्यू आएगी ये किसके इक्वल होती है, six point five six into ten raise to power minus five. अगर आप बात कर रहे हो किसकी, सेंटीमीटर की, अगर आपको पता ही है हंड्रेड मीटर में अगर आप चेंज कर रहे हो into ten raise to power कितना आ जाएगा माइनस सेवन मीटर। क्लियर? तो इसका मतलब अगर नैनोमीटर की बात करें कितना आ गया सिक्स फिफ्टी सिक्स नैनोमीटर। ये आपका क्या आ गया, राइट आंसर आ गया। अभी चेक कर लेते हैं कौन सी ऑप्शन है आपका, क्या है ऑप्शन बी क्या है करेक्ट है, six fifty six nanometre is the right answer. Next बात करते हैं नाइन्थ एमसीक्यू की। देखिए क्या कह रहे हैं ninth MCQ, The maximum number of electrons in a subshell, maximum number of आपने क्या बताना है, इलेक्ट्रॉन्स बताने हैं किसी भी सबशेल में कितने होते हैं, is given by the expression, कौन से एक्सप्रेशन में आपको दिए गए हैं, ठीक है जी। मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बताने हैं इन ए सबशेल, किसी भी सबशेल में, is given by the expression, जो ये एक्सप्रेशन आपको गिवन दिए गए हैं इनमें से सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स किस सबशेल में होंगे। ऑप्शन ए है four L minus two, option B है four L plus two, option C है two L plus two, option D है टू एन का स्क्वायर। अगर मैं बात करूँ नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स का, अगर नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स की बात की जाए तो कितने होते हैं number of orbitals, two L plus one. Clear, यहाँ तक क्लियर है ना। अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की फाइंड आउट करने तो इसका क्या हो जाता है, डबल हो जाता है, डबल कर दीजिए two, two L plus one, क्या आ जाएगा आपके पास, four L plus two. Clear, तो आपका जो राइट आंसर हो गया वो क्या आ गया, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या होगी आपकी राइट आंसर होगी। क्लियर, I hope आपको समझ आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The spectrum of hydro helium, sorry, spectrum of helium is expected to be similar to that. जो, अ, स्पेक्ट्रम है किसका, हीलियम का, वो किससे सेम होगा? ऑप्शन ए है हाइड्रोजन से, ऑप्शन बी है लिथियम पॉजिटिव से, नेक्स्ट ऑप्शन सी है सोडियम से, ऑप्शन डी है हीलियम पॉजिटिव से। अगर मैं हीलियम की बात करूं, हीलियम में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, टू, टू एटॉमिक नंबर है तो टू इलेक्ट्रॉन्स। हाइड्रोजन में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, वन। हीलियम पॉजिटिव में एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दिया तो वन। सोडियम में कितने होते हैं, टेन। अगर मैं बात करूं लिथियम पॉजिटिव की, यहाँ पे करते हैं, लिथियम पॉजिटिव की बात करें तो लिथियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, थ्री। वन इलेक्ट्रॉन क्या कर दिया रिलीज, कितने रह गए, टू। किसके जैसे सेम है, हीलियम के जैसे, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, लिथियम। इसका राइट आंसर आ जाएगा लिथियम। बी ऑप्शन क्या हो जाएगी आपकी, राइट ऑप्शन हो जाएगी। क्लियर है, I hope आपको समझ आ चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं इलेवेंथ एमसीक्यू के बारे में। In a hydrogen atom energy of first excited state is minus three, uh, point four, ठीक है जी, electron volt. Then find out can I take energy of the same orbital of hydrogen atom. अभी इसमें क्या कहा गया है आपको एक्सप्लेन करती हूँ। हाँ जी, पहले तो यहाँ पे कैन I take नहीं है, यहाँ पे है काइनेटिक एनर्जी। क्लियर। सबसे पहले अगर बात करें काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, half M V square. Clear. अगर मैं बात करूं इसको हम कैसे क्या है चेंज कर सकते हैं, देखिए v की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, टू पाई ई की स्क्वायर आपको याद आ जाएगी एन बाई एच, ये हमारे पास v की वैल्यू होती है। यहाँ पे हम क्या है पुट कर सकते हैं, तो जब यहाँ पे पुट करेंगे तो आपके पास क्या बन जाएगा, pi E square upon N H का होल स्क्वायर, इस वे में इंटू क्या आ जाएगा आपके पास टू एम। क्लियर। मैंने यहाँ पे v की क्या है वैल्यू पुट कर दी, टू से टू साइड में हमने एक या टू का टू फोर बनेगा ना, यहाँ पे स्केयरिंग होगी, तो एक तो टू हाफ के साथ कैंसिल हो गया, एक टू हमने एम के साथ ले लिया। क्लियर हुआ। तो अभी अगर मैं बात करूँ टोटल एनर्जी हमारे पास कितनी होती है, टोटल एनर्जी कितनी होती है हमारे पास माइनस टू पाई का स्क्वायर एम ई की पावर फोर, फॉर्मूला याद है ना आपको, N square upon H square, ये होती है। अगर मैं बात करूं इसमें से कॉमन निकाल लीजिए आप फॉर्मूला बनाने के लिए, नेगेटिव माइनस पाई ई का स्क्वायर अपॉन एन एच का whole square into two M, ये तो आपकी काइनेटिक एनर्जी होगी, बट जो काइनेटिक एनर्जी हो रही है वो तो ना आपकी नेगेटिव में आ रही है, माइनस काइनेटिक एनर्जी। अभी आपको वैल्यू कितनी दी हुई है एनर्जी ऑफ फर्स्ट, अगर मैं बात करूँ एक्साइटेड स्टेट की, आपको वैल्यू कितनी दी हुई है माइनस थ्री पॉइंट फोर, तो माइनस माइनस क्या हो गया आपका पॉजिटिव, तो आपका आंसर क्या आ गया positive three point four electron volt. Clear है। Means kinetic energy same orbital की N is equal to two की कितनी आ जाएगी positive three point four electron volt. ठीक है जी, ये फर्स्ट की है तो सेकंड की इतनी आ जाएगी पॉजिटिव। तो राइट ऑप्शन देखते हैं कौन सा हो गया, राइट ऑप्शन हो गया आपका ऑप्शन ए। ऑप्शन ए क्या हो गया आपका राइट। क्लियर है। ट्वेल्थ एमसीक्यू की बात करते हैं, लास्ट एमसीक्यू आपने प्लीज़ ज़रूर बताना है कमेंट बॉक्स में, एक तो क्वेश्चन का आंसर और एक आपका राइट, अ, कितने करेक्ट हुए हैं ये भी आपने ज़रूर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं ट्वेल्थ की, how many electrons can fit in which in the orbitals for which N is equal to three. आपका एन कितना है थ्री है और आपका एल कितना है वन, एल वन दिया हुआ है और आपने क्या करना है एन, एन थ्री है और एल वन है, आपने नंबर ऑफ क्या बताने हैं इलेक्ट्रॉन्स बताने हैं।
हाँ जी, मैंने अभी एक क्वेश्चन में बताया था, अगर आपका एल ज़ीरो है इट मीन्स हम एस शेल की बात कर रहे हैं, एल वन है तो किसकी बात कर रहे हैं हम, पी की। इसका मतलब हम एल वन है तो पी की, एन थ्री है इसका मतलब हम किसकी बात कर रहे हैं, थ्री पी की बात कर रहे हैं। क्लियर है, थ्री पी ऑर्बिटल की। अभी थ्री ऑर्बिटल कितने इलेक्ट्रॉन्स अकोमोडेट करेगा, थ्री पी ऑर्बिटल कितने इलेक्ट्रॉन्स अकोमोडेट करेगा? अगर मैं बात करूं टू, ऑप्शन ए है, option B six, option C ten, option D fourteen. कितने इलेक्ट्रॉन्स क्या है अकोमोडेट करेगा, कौन सा थ्री पी सबशेल आपका? इसका जो राइट आंसर आएगा वो आएगा option A, only two electrons क्या है थ्री पी अकोमोडेट करेंगे। क्लियर? क्लियर? अब आई होप आपको समझ आ चुके हैं। ठीक है जी, अगर आपका कोई भी डाउट हुआ तो कमेंट करके आप इजीली पूछ सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे एक मैं आपको एमसीक्यू देती हूँ, मीन्स जो आप क्या है घर से करके लेके आना। फिफ्थ होगा आपका, सॉरी <clears throat> थर्टीन ला लीजिए, थर्टीन समझ लीजिए। आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। मान लीजिए आपका एजीम्यूथल क्वांटम नंबर क्या है, थ्री है, एल कितना है आपका, थ्री है, तो आपने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं, नंबर ऑफ मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं, नंबर ऑफ मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स। ये आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि अगर आपका एजीम्यूथल क्वांटम नंबर थ्री है तो नंबर ऑफ मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे। क्लियर? आई होप आपको जितने भी आज मैंने एमसीक्यूज करवाए हैं वो समझ आ चुके हैं। ठीक है जी, अगर कोई भी डाउट हुआ तो आप क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो में रिपीट कर दूंगी, आपके डाउट्स क्लियर कर दूंगी। और अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए सो दैट आपको डेली की अपडेट मिलती रहे। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.